हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज हम इस वीडियो में देखने जा रहे हैं improved useReducer hook in React 19। So guys, ये इंप्रूव्ड useReducer hook का क्या मतलब है? इसका सिंपल मतलब ये है कि कल की वीडियो में भी हमने useReducer hook को पढ़ा, देखा, जाना, समझा है ना, बट आज इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि कल की वीडियो में हमने जो किया वो अच्छा था, बट आज हम उसको और इम्प्रूव करेंगे। जो बेस्ट प्रैक्टिसेस है वो मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा ताकि आपकी लाइफ बहुत ईजी हो जाए when dealing with our useReducer function. ये तो हमें मालूम है एंड कल के वीडियो में मैंने इतनी अच्छी तरीके से नहीं दिखाया था इसका जो सिंटेक्स, बट मैंने सोचा वो कमी आज मैं इस वीडियो में पूरी कर दूंगा, है ना, जिससे आप लोगों को मज़ा आ जाएगा। So here we have this const and ये जो पर्टिकुलर काउंट आपको जो दिखाई दे रहा है ये है आपकी करंट स्टेट की वैल्यू एंड then, uh, obviously ये आप एक स्टेट वेरिएबल कह सकते हो। एंड then ये जो डिस्पैच है ये आप चाहो तो रट लो, बट आपको पता चल जाएगा। इसका सिंपल काम है to send action to the reducer function. आप देख सकते हो ये जो सेंटेंस मैंने अभी रिपीट की उसके लिए गाइस मैंने लाइक स्क्रीन पे नहीं देखा, मैं डिट्टो आपके कैमरा में आपको देख के ये बात कर रहा हूँ क्योंकि मुझे रट चुका है, है ना। बट इसका क्या एक्चुअल मतलब है वो कल के वीडियो में हमने देख चुका है ना। एंड then ये जो लास्ट में जो जीरो आपको दिखाई देता है that is nothing but your initial value of your current state. तो ये जो रिड्यूसर फंक्शन होता है इसको समझना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है एंड that is कि आपका ये रिड्यूसर फंक्शन कब कॉल होता है, जब हम डिस्पैच फंक्शन का यूज़ करते हैं, क्योंकि डिस्पैच फंक्शन ही वो एक जरिया है जिसके चलते हमारा जो कॉल है वो रिड्यूसर फंक्शन में होता है। एंड उसके अंदर भी स्पेसिफिक अगर मैं आपको बोलूँ तो डिस्पैच फंक्शन आपका जो एक्शन है उसको गाइस सेंड करता है जो कि रिड्यूसर फंक्शन के अंदर है, ठीक है। And that is the reason why ये जो रिड्यूसर फंक्शन है इसके अंदर दो पैरामीटर हम पास करते हैं, that is your current state and your action as an argument. Though it's a, a parameter but arguments लिखा गया तो it doesn't matter, ठीक है। And at the end it returns a new state, समझ रहे हो। तो I hope आपको पता चल गया होगा एंड थोड़ा सा आपको, अ, इस पर्टिकुलर एरिया का दिख नहीं रहा, I know, but it's fine. तो अब हम यहाँ पे चलते हैं, लेकिन उससे पहले गाइस बहुत मेहनत लगती है एंड, uh, मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है एंड मुझे खुशी होती है कि मैं अगर आप लोगों के लिए कुछ, कि आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं, आप मेरे वीडियोस के चलते आपकी कुछ हेल्प हो पा रही है, तो गाइस मेरी भी हेल्प कर दो। फिर बस एक सब्सक्राइब भी आपको करना है, दो सेकंड का फट से क्लिक कर दो, राइट साइड में रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाएगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए, ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस मिस ना करें, ठीक है। एंड बहुत जल्द एक ऑसम प्रोजेक्ट आने वाला, मजा आ जाएगा। ऑलराइट गाइस, तो आप देख सकते हो कि मैं अपने वीएस कोड एडिटर पे आ चुका हूँ एंड ये वो कोड है जो हमने कल के वीडियो में देखा था। तो कल का वीडियो अभी तक चेकआउट नहीं किया, please I highly recommend checkout कीजिएगा, ठीक है। मैं एक बार बता देता हूँ यहाँ पे क्या हुआ है। एंड सबसे पहले तो, आ, सोर्स कोड ऑलरेडी अपडेटेड है, गिटहब पे आप चेकआउट कर सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। एंड हाँ, एक और चीज़ बताना भूल गया, मेरे जितने भी यूट्यूब में वीडियोस है सबका सोर्स कोड मैंने सिर्फ वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में रखा, इससे कम आपको कहीं नहीं मिलने वाला। एक सबवे में एक बर्गर ना है, आपको कहीं पे कुछ खाने को ना मिले वन नाइन्टी नाइन में, मेरी ज़िंदगी भर की पूरी कमाई, पाँच साल के वीडियो सब इसमें आपको मिल जाएंगे। H T M L, C S S, JavaScript, P H P, Node J S, Express, React, Next J S, MERN stack, पता नहीं कौन कौन का सब मिल जाएगा आपको, ठीक है। आप देख लीजिएगा।
और फिलहाल अभी जो हम कर रहे हैं उसका तो ऑलरेडी गिटहब लिंक है, आप उसको चेकआउट कर सकते हो। तो मैं एक काम करता हूँ, बर्न एंड then डेव, ठीक है, ऑल राइट, ये अब 15173 पे रन हो रहा है, perfect. So this is what like we did yesterday, right, increment decrement, perfect. तो एक काम करते हैं, क्यों ना इसमें let's add one more button ताकि आप लोगों को और मैं बेटर तरीके से दिखा सकूँ, and that is for your reset, ठीक है। तो uh, एक सेकेंड, अब आप मुझे बताइए कैसे करोगे आप। अगर आपने कल का वीडियो देखा है तो then guys pause the video right now and try it yourself कि आप ये रीसेट वाला फंक्शन कैसे कर सकते हैं। देखो सबसे पहले जब भी कोई इस रीसेट वाले फंक्शन पे आई मीन बटन पे क्लिक करेगा तो डिस्पैच फंक्शन को हमें कॉल करना होता है, उसके अंदर हम ऑब्जेक्ट पास करते हैं, that is key and then your value. तो की तो टाइप रखा है, वैल्यू को मैं अब रीसेट कर दूंगा। एंड लेट्स गो विथ लाइक जो ट्रेंड हम फॉलो करें दैट इज ऑल कैप्स में, तो इस तरीके से रीसेट मैंने लिख दी। द मोमेंट कोई इस पर क्लिक करेगा तो डिस्पैच फंक्शन कॉल हुआ and it sends the action to the reducer function and that is this is your action. इसने एक्शन भेज दिया, तो बस अब हमें चेक करना है कि जब हमने एक्शन भेज ही दिया है, क्या जो एक्शन हमने भेजा उसका जो टाइप है is it triple equal to your reset, right? समझ रहे हो? लाइक इस तरीके से यहाँ पे आपको बोलना है जिससे आपको पता चल जाएगा अरे इतना बच्चा था यार, से समझ रहे हो? लाइक खाली बटन पे क्लिक की, डिस्पैच फंक्शन के अंदर ऑब्जेक्ट में टाइप की है आपका, यहाँ पे टाइप के बदले अगर आप थापा लिख देते इस तरीके से, समझ रहे हो मैं क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ? अगर आप थापा लिख देते तो यहाँ पे आपको ना फिर एक्शन डॉट थापा लिखना पड़ता। तो ये कोई फिक्स नहीं है, ऐसा स्टैम्प मारा नहीं है कि भाई आपको टाइप ही लिखना हो, लेकिन टाइप लिखने से पता चल रहा है ना ये अच्छा डिक्रीमेंट टाइप का, अच्छा ये इंक्रीमेंट है, समझ रहे हो? तो कहने का मतलब यहाँ पे जो लिखोगे आपको एक्शन डॉट लिखना है, क्योंकि एक्शन के अंदर आपने डेटा भेज दी है, एज एन लाइक ऑब्जेक्ट की तरह हम ट्रीट कर रहे हैं क्योंकि हमने ऑब्जेक्ट भेजा है एक्शन के अंदर, ठीक है। बट लेट्स गो विथ जो भी था टाइप, अगर वो रीसेट है तो क्या करना है मुझे, मुझे मेरे स्टेट को रिटर्न करना है where my state value will be equal to zero, इस तरीके से, सिंपल, राइट। एंड मैं यहाँ पे चलता हूँ रिफ्रेश, ठीक है। सो डिक्रीमेंट इंक्रीमेंट काम कर रहा, द मोमेंट मैं रीसेट पे हिट करता हूँ एंड बूम गाइस सी जीरो हो गया, परफेक्ट। तो आई I mean mean, देख लिया आपने कि कैसे ये काम कर रहा था, बट हम इसको और बेटर कर सकते हैं, हम इसको इंप्रूव कर सकते हैं। कैसे? सबसे पहले जब भी आप इस तरीके से कोई वैल्यू लेते हो, what we can do is कि जीरो मत लिखिए, हो सकता है कल के दिन आप बड़े प्रोजेक्ट पे काम करोगे तो इनिशियल वैल्यू एक नहीं होगा भाई, बहुत सारे होंगे वहाँ पे, समझ रहे हो? जब हम फॉर्म्स के साथ डील करते हैं, एक मतलब हर एक का इनिशियल वैल्यू हम कुछ कर नहीं सकते ना वहाँ पे। तो जैसे फॉर्म्स में आपका इनपुट फील्ड होगा, आपका पासवर्ड फील्ड होगा, आपका ईमेल का फील्ड होगा, तो क्या आप हर एक के लिए रिड्यूसर बना के बैठो? नहीं ना, वहाँ पे आप एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करोगे इस तरीके से, इनिशियल ऑब्जेक्ट या इनिशियल ऑब्जेक्ट तो नहीं लिखते हम, स्टेट लिखते हैं, ठीक है। अब ये जो इनिशियल स्टेट है कॉपी कीजिए एंड uh, बनाइए, बना लीजिए, यहाँ पे उसको डिफाइन कर दीजिए कॉन्स्ट, है ना, Initial state and let's create an object where we have a count value with zero. This is it, perfect. तो अब आप समझ रहे हो क्यों इतना इंपॉर्टेंट है एंड useReducer hook क्यों हम कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट में यूज करते हैं instead of your use state hook. तो इस तरीके से तो ये आपका एक शॉर्ट हो गया। एंड दूसरा अब यहाँ पे क्या हो रहा है ना, हमने जब इसको initial state ले ली तो ये सिर्फ हम काउंट नहीं रखेंगे, क्योंकि maybe in future initial state के अंदर मैं बहुत सारे वैल्यू रख दूंगा। अगेन वही फॉर्म अगर हम मैं बात करता हूँ, इनपुट फील्ड है, ईमेल का फील्ड होता है, हमारा पासवर्ड वाला फील्ड होता है, मोबाइल, मोबाइल नंबर वाला फील्ड होता है, तो वो सारे को हम एक कैटेगरी में रखेंगे, जैसे फॉर्म्स, स्टेट फॉर्म या फॉर्म स्टेट, कुछ इस तरीके से ना। तो अभी यहाँ पे हम काउंट्स के साथ खेल रहे हैं, माना मैंने, लेकिन सिर्फ काउंट लिखूंगा तो अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए हम ट्रेडिशनल अपनाते हैं, that is state. कोई भी स्टेट हो, दैट्स इट, आई मीन हम बस स्टेट लिख देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने स्टेट लिख दिया। ऑलराइट, अब ये एक मेरा पार्ट खत्म, यहाँ काउंट के बदले मैंने स्टेट कर दी। अब यहाँ पे मुझे क्या करना है, देखो ये जो if statement है, हम सब ने ये बहुत इजीली जावास्क्रिप्ट में हज़ार बार पढ़ा है, and if you really don't know अभी जो मैं बताने जा रहा हूँ, एंड that is कि हम क्या करते हैं, देखो एक ट्रेडिशनल है, कोई भी ये दुनिया का प्रोग्रामिंग लैंग्वेज उठाओ, जब हम कंडीशंस पढ़ते हैं यूजिंग if statement या if condition, उसको ओवरकम करने के लिए हम switch statement का यूज़ करते हैं, नो मैटर what, कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आप उठा लो, राइट। वही उसके बाद हम वाइल लूप पढ़ते हैं, वाइल से ओवरकम करने के लिए हम do while पढ़ते हैं, एंड इन दोनों का तगड़ा, आ, बाप आता है कौन, फॉर लूप। तो समझ रहे हो, लाइक if के बदले स्विच यूज़ करो बोलते हैं, वाइल do while के बदले फॉर लूप यूज़ करो बोलते हैं। इस तरीके से आपका ये प्रोग्रामिंग चल रहा है। अब जावास्क्रिप्ट में तो फॉर भी मत करो बोलते, बोलते फॉर ऑफ यूज़ कर लो, या तो फॉर इन, फॉर इन तो बहुत रेयर होगा, but mostly for of use करो, इस तरीके से बोलते हैं, ठीक है। तो, अ, इफ के बदले हम अगर इसको इम्प्रूव करना चाहते हैं, it means कि हम switch statement use करेंगे। तो switch statement if you really don't know, then I highly recommend to check out my world best JavaScript course. Believe me guys, बाईस घंटे का कोर्स है, इससे बेटर कहीं नहीं मिलेगा। पार्ट वन देख लीजिए, पार्ट वन भी अगर आप देखते हो आपको फील आएगा ओ my god I am the boss, है ना, मतलब इस तरीके से फील आएगा। आप चेकआउट कीजिए, बहुत मेहनत की है मैंने कसम से। तो देखो कैसे लिखते हैं, we have to write switch statement by default है, देखो इस तरीके से मुझे वैल्यू आ गई, सिंपल, ठीक है। जिसके अंदर अब की जो होता है ना, हमें ये चेक करना है कि आई I mean mean, हमें चेक करना है कि क्या चेक करना है बोल के। जैसे मैं बोलूँगा action dot we have a type, क्योंकि हम हर बार action dot type, action dot type, action dot type कर रहे थे, तो स्विच में मुझे अब एक्शन डॉट टाइप को चेक करना है। And here we have a case, जिसमें से सबसे पहला केस क्या है, we have this increment ना, copy and then we have this paste, this is it. And break लिखना जरूरी है, एल्स दो अगर हमारा ये कंडीशन मैच हो भी गया अगर आप ब्रेक नहीं लिखते तो वापस वो जो सेकंड कंडीशन वो वहाँ पे भी चला जाता है, इसलिए, ठीक है। बट अभी मैं यहाँ पे चलता हूँ, अगर वो इंक्रीमेंट रहा तो मुझे क्या करना है, I need to return this part, तो मैं ये लिख देता हूँ सिंपल, ठीक है। अब यहाँ पे the moment मैंने रिटर्न लिख दिया तो फिर ये मुझे अब इस तरीके से वार्निंग आ रहा है, ठीक है, क्योंकि the moment आपने रिटर्न लिखा तो काइंड ऑफ लाइक वो भी काम कर ही गया फिर तो। कंट्रोल एस से आप ऐसे लिख सकते हो। एंड अब इसे कोई कॉपी कीजिए, पेस्ट, ऑब्वियसली इंक्रीमेंट नहीं, वी हैव अ डिक्रीमेंट, इसको आप कर दीजिए minus, and then again we have one more case and that is for your, uh, reset, not this one, uh, alright, yeah this one, and कुछ इस तरीके से, ठीक है। एंड इक्वल टू वन नहीं होगा, it will be equal to a zero, control S save. And by default, uh, default में वी नीड टू रिटर्न, ये मेक श्योर करना कभी भी एक डिफॉल्ट स्टेट आपको रिटर्न करना ही पड़ता है, ठीक है। एंड या दिस इज इट। मतलब आप समझ रहे हो, बार बार ये इस तरीके से इफ स्टेटमेंट अलग अलग लिखने से अच्छा एक switch statement हम बनाते हैं, उसके अंदर हमें एक्शन डॉट टाइप पास करना है। इट मीन्स कि हमें इसको चेक करना है कि चलो ठीक है, अब इसकी वैल्यू किस, इनमें से कौन सा केस है जिससे मैच खा रहा है। जिस सपोज डिक्रीमेंट पे मैंने क्लिक किया था तो action dot type will be equal to my decrement, यहाँ पे आ जाएगा वो डिक्रीमेंट। अब चेक हो रहा है क्या ये डिक्रीमेंट है, ऑब्वियसली नहीं है। क्या ये डिक्रीमेंट, हाँ ये डिक्रीमेंट है। तो क्या करना है, स्टेट माइनस वन करना है एंड रिटर्न कर दिया, खत्म, दिस इज इट। अगर कुछ भी मैच ना करे तब हम ये डिफॉल्ट केस लिखते हैं, एंड ये जो डिफॉल्ट केस है ये इंपॉर्टेंट है। बाय डिफॉल्ट आपको एट the rate state return करना ही पड़ता है। अब यहाँ पे एक चीज़ ये है कि ये जो अभी आप कर रहे हो, ठीक है, ये काम नहीं करेगा। मैं बताता हूँ क्यों, क्योंकि what we are doing कि हमारा जो initial state है वो नाउ एक ऑब्जेक्ट है, एंड यहाँ पे मैं डायरेक्टली स्टेट प्लस वन कर भी नहीं सकता, सो यहाँ पे भी तो मुझे ऑब्जेक्ट लगेगा। So what I will do, जब भी अगर इंक्रीमेंट होता है then we have what, we have this count, तो इसको करो कॉपी, यहाँ पे करो पेस्ट, दिस इज योर की, ठीक है, या प्रॉपर्टी। अब मुझे इसकी वैल्यू चाहिए, अब मुझे एग्जैक्ट वैल्यू क्या है मुझे कैसे पता चलेगा? ऑब्वियसली मुझे नहीं आइडिया कि मेरी एग्जैक्ट वैल्यू फिलहाल क्या है, तो उसके लिए क्या करते हैं हम कभी भी, this is your state, right, जो भी initial state में वैल्यू होगी उसकी वैल्यू क्या होगी, इक्वल टू योर स्टेट की वैल्यू। तो initial state क्या है, यह है आपका count equal to zero, basically एक ऑब्जेक्ट है। तो अब मुझे अगर इस पर्टिकुलर इनिशियल वैल्यू को अगर मुझे गेट करना है then what I will do, या basically what we, we have to do, तो उसके लिए हमें स्टेट डॉट काउंट इस तरीके से लिखना पड़ता है, ठीक है। So, uh, it will be like your state डॉट काउंट, तो एक second, classroom state dot count, this is it. तो द मोमेंट आप ये लिखते हो इट मीन्स कि अब आपको ये वाली जो वैल्यू है वो मिल गई। अब जो, जब मुझे वो वैल्यू मिल ही गई है तो प्लस वन कर दूंगा मैं, ख़त्म मेरा काम। अब इसी को ही मैं कॉपी करूँगा, यहाँ पे मैं पेस्ट कर दूंगा, अब प्लस के बदले मैं माइनस कर दूंगा एंड यहाँ पे मैं वापस आऊँगा एंड यहाँ पे मैं ये वाला जो पार्ट है ना, अब देखो नाउ गाइस ये सबसे बेस्ट पार्ट है आप लोगों के लिए कि फाइनली यहाँ पे एक, अ, कंफ्यूजन जो मे बी, अ, आपको हो रहा होगा वो क्लियर हो जाएगा। एंड that is कि अब मुझे इस काउंट की वैल्यू को रीसेट करना है। इट मीन्स कि मुझे स्टेट डॉट काउंट की कोई नीड ही नहीं। इट मीन्स कि मेरा जो भी करंट स्टेट है, जो भी मेरी करंट वैल्यू है, उसकी मुझे कोई भी नीड नहीं है। मैं डायरेक्टली कॉलन जीरो कर दूंगा, ख़त्म। क्यों? मेरी जो इनिशियल स्टेट थी वो तो ये थी ना, ये थी। अब जब मुझे रीसेट करना है इट मीन्स मुझे बैक टू इनिशियल स्टेट पे आना है, तो मैं इसी ऑब्जेक्ट को उठाऊंगा, यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा, ख़त्म। तो ये है गाइस आपका रियल तरीका एंड बेस्ट तरीका इसके साथ डील करने का। क्योंकि एंड हाँ बाय द वे, अगर हम इस पर्टिकुलर पार्ट को देखते तो आपको बहुत लेंदी लग रहा होगा when it comes to your use state hook, but believe me जब बड़ा कॉम्प्लेक्स, uh, प्रोजेक्ट आएगा तब आपको रियलाइज होगा हाँ यार ये तो सही है, समझ रहे हो। uh, इस तरीके से हो गया ये। एंड, uh, कुछ तो यहाँ पे, हाँ अब आप डायरेक्टली काउंट भी नहीं लिख सकते, you need to write state dot count इस तरीके से, ठीक है। आपको स्टेट डॉट काउंट ऑब्वियसली यही लिखना पड़ेगा। एंड या बाकी तो कोई प्रॉब्लम नहीं है या नहीं है, चलो ठीक है। इसको एक बार मैं रन करके दिखाता हूँ। ओ भैया यहाँ पे चलते हैं, इंस्पेक्ट करता हूँ, इंक्रीमेंट हो रहा है। एंड यहाँ पे बहुत क्लियरली देख सकते हो, जब भी मैं डिस्पैच को कॉल करता हूँ it will send an action to the where reducer function. तो कुछ इस तरीके से वो एक्शन भेजता है जिसमें टाइप होता है उसकी वैल्यू होती है। मैं अब डिक्रीमेंट पे क्लिक करता हूँ तो अगेन यू कैन सी वो एक्शन भेजा है। देखो ये मेरी करंट वैल्यू काउंट की चार हो चुकी है, type will be equal to decrement. And जब मैं रीसेट कर दूंगा it's again back to zero. तो कुछ इस तरीके से आप दिखाई दे रहा है। दो यहाँ पे काउंट आपको थ्री दिख रहा है, बट ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपको समझना जरूरी है कि दो वहाँ पे हो गया बट इस जगह पे अभी भी वो थ्री है। तो नेक्स्ट टाइम में जब क्लिक करूँगा तब वो वापस से आपका वो जीरो हो चुका होगा इस तरीके से, ठीक है। हो गया मेरा काम कितनी इजीली। अब इसको और बेटर करने के लिए let's imagine like we have, uh, lots of data. Let's imagine we have one more data over here, uh, जिसको मैं लिख देता हूँ, uh, क्या लिख सकते हैं, नेम लिख, uh, काउंट I N C लिख देता हूँ बाई टू, ठीक है। मतलब ऐसा था कि मुझे, uh, इंक्रीमेंट अगर हम करें तो बाई टू हमें इंक्रीमेंट करना था, हमने इस तरीके से कर दिया, ठीक है। अब आपको आइडिया, एक काम करता हूँ डिक्रीमेंट का भी लिख ही देता हूँ, ठीक है। तो now we have multiple initial state, है ना। दो we have only one initial state but उसके अंदर मल्टीपल प्रॉपर्टीज है अब, बट हमें तो फिलहाल अभी सिर्फ काउंट की नीड है। तो अब आपको पता चल गया होगा स्टेट डॉट काउंट, वरना वो सिर्फ स्टेट लिखता तो हमारा काम नहीं करता, है ना। सो अब हमें क्या करना चाहिए इस केस में, मैं बताता हूँ। देखो दो अगर आप ये करते हो तो भी कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, सब सेट है, बट स्टिल हम क्या करेंगे यहाँ पे रिटर्न के बाद ना हम मेक श्योर करेंगे कि बाकी की जो डेटा है with the help of spread operator सब एकदम सही हो, बाकी के जो डेटा है उसमें कोई प्रॉब्लम ना हो। तो मेरे बाकी के जो स्टेट है वो सब एज इट इज़ है इस तरीके से, एंड यहाँ पे इस तरीके से। हम क्या कर रहे हैं, हम ये मेक श्योर कर रहे हैं कि मेरा ये जो ऑब्जेक्ट है बाकी सारे के वैल्यू को एज इट इज़ रखिए, उसमें सिर्फ ये जो काउंट वाली वैल्यू है हम उसको अपडेट कर रहे हैं, कुछ इस तरीके से हम बोल रहे हैं। तो ये एक और बेटर अप्रोच है जहाँ पे आप मेक श्योर कर रहे हो कि बाकी के दो एज इट इज़ ही रहे, खाली ये जो काउंट है हम उसको अपडेट कर रहे हैं। तो इस तरीके से गाइस ये काम करता है, जहाँ पे ये देखो आपका ये काम कर रहा है, ठीक है। तो गाइस कैसा लगा आपको आज का वीडियो? आई होप बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। एंड कल भले ही आपको बहुत कम लगा हो, बट आज के दिन हमने बहुत कुछ जाना, समझा, सीखा है ना कि कैसे हम इसको कर सकते थे। So now guys here is a challenge for you and that is कि आ, फिलहाल तो मैं अभी प्लस वन माइनस वन कर रहा हूँ। आप लोगों के लिए चैलेंज ये है कि आप इसको प्लस टू या माइनस टू कीजिए, बस इतना सिंपल सा आप कीजिए। एंड वो जो कोड आप लिखते हो तो नीचे कमेंट करके जरूर पेस्ट कर दीजिएगा, ठीक है। एंड कुछ भी डाउट हो तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। प्लेलिस्ट को जरूर चेकआउट कीजिए, बहुत ही ज़्यादा मजा आएगा। सोर्स कोड गाइस सिर्फ वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ है, मेरी बहुत हेल्प हो जाएगी अगर आप बाय करते हो तो। आपकी तो हेल्प होगी होगी, मेरी भी हेल्प हो जाएगी, मुझे भी अच्छा लगेगा थोड़ा, ठीक है। एंड uh, बताना चाहूँगा गाइस कुछ भी डाउट हो फिर से बता रहा हूँ, कमेंट जरूर कीजिएगा। दोस्तों के साथ भर भर के शेयर, इस वीडियो को लाइक एंड अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। Next target is seven lakh subscriber, बहुत करीब है, आप बस हिट कर दीजिए, मजा आ जाएगा। एंड आगे और भी ऑसम वीडियोस आने वाले। सो गाइस मिलता हूँ मैं अब आपको कल की वीडियो में। Till then guys thank you so much, take care.